आज हम बात करेंगे वेब डिजाइनिंग कोर्स ट्रेनिंग के बारे में यदि आप एक वेब साइट डिजाइनिंग का कोर्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी फायदेमन साबित होगा क्योंकि इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि इसमें कुल कितना खर्च लगता है कितना टाइम लगता है कितने पैसे लगेंगे और कोर्स करने के बाद से कितनी संभावनाएं होती हैं कहां कहां हमें जौब मिलेगा जौब और कैसे हम खुद का वर्क कर सकती हैं तो जान लेते हैं web designing course training के बारे में, तो इसमें पहला है course duration, कितना time आपका लग जाता है, course medium, अक्सर question होता है कि वहाई कितना time लगता है, अक्सर आप लोग के query आती है कि सर, web designing course की training करने में कितना समय लग जाएगा, कितने महीने, कितने साल, कई जगा की बाते आती हैं, तो य offline course कर सकते हैं, normal mode में कर सकते हैं, तो यह तमाम तरह की सुविदाएं आपको मिल जाती हैं, यदि आप normal mode में course करते हैं, तो यह course जो है आपका 2-3 महीने, 6 महीने तक का चला जाएगा, लेकिन अगर यह fast track mode में करते हैं, तो बहुती कम समय में यह course आप कर सकते हैं, और कहीं को कहीं कोई दिक्कत नहीं है और आगे बढ़ने की possibilities बहुत जादा होती है अब हम देख लेते हैं क्या क्या चीजे होती है अगर fast track mode से अगर आप course करती हैं तो fast track course duration को जान लेते हैं नारमल मोड में अगर आप करते हैं course तो ये course करने में आपको 7 days का वक्त लग सकता है। तो आपको 3500 रुपए लगेंगे अगर वैब डबंस को लगेंगे तो उसमें आपके 10 days लगेंगे और जिसकी फीस आपकी लग जाती है 16000 रुपए यदि dynamic mode में जाते हैं तो ये course का time आपका बढ़ जाता है 15 दिन लग जाता है उसमें आपको 24,000 रुपे पे करने होंगे यानि ये जो web designing का course है वो तीन label में divide किया गया है normal, advanced and dynamics में ठीक है ये तीन category है ABCD आप ABC समझ लीजे तो एक course है अब जहिर सी बात है जब course में changes है तो उसमें जो subject होंगे जो slabus होगा वो slabus भी change होगा नार्मल web designer में एक नार्मल web page designer आप बन सकते हैं इसमें थोड़ी और भी जानकारी बढ़ जाती है डाइनेक में थोड़ा और भी बैतरीन हो जाते हैं वो perfect गहा जाता है training medium जो होगी आपकी वह होगा हिंदी और इंग्लिस में होगा project work जो भी होगा live होगा it means step by step आपके साथ expert रहेंगे आपको बताएंगे ठीक है आप online करिए offline करिए जहां भी रहेंगे वहाँ पर आपको step by step अगदम बिलकुल live आप देखते हुए कर सकते हैं वीडियो के थुरू और अगर आप घर से करते हैं तो इसके लिए आपके पास laptop या desktop का होना जरूरी है और उसके साथ साथ internet का होना भी जरूरी है क्योंकि कभी अगर आप live होते हैं या फिर जो है कुछ पूछना होता है तो live हो सकते हैं otherwise अगर वो internet की बिवस्था नहीं भी है आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं आप जो है वीडियो के थुरू पढ़ाई कर सकते हैं और टेलिफोनिक discussion कर सकते हैं फूडिंग और लॉजिंग की मैं बात करूँ तो इसमें जो खर्चे आते हैं वह लगबख धाई जार से लेकर 45 रुपे तक के खर्चे आ जाएंगे आप अगर 7 दिन दस दिन और 15 दिन का जो भी कोर्स करते हैं तो यह थोड़ा बहुत वैरी करता है कम या अधिक हो सकता है सैलरी की अगर बात किया जाए तो इस कोर्स को करने के बाद से जो सैलरी जैसे जैसे लेबल होगा उसके लेबल तो एक बीच का मैं बात कर रहा हूँ एक आउसत सैलरी की बात कर रहा हूँ वह होगा आपका लगबख 25,000 रुपे से लेकर 45,000 रुपे तक आपके बल वैब ड डेजाइनिंग से कमा सकती हैं जी हां ये salary मिल सकती है ये भी salary जो है depend करती है company के उपर company किस तरह की कह है company अगर बड़ी company है कोई MNC है तो वहाँ पे आपकी salary बहुत अधिक मिलेगी और अगर कोई छोटी company है तो वहाँ पे आपकी salary थोड़ी कम हो सकती है बहुत अच्छा growth है इसमें बहुत अच्छा opportunities है आपको job के भी और खुद का काम करने में यदि आप खुद का काम करते हैं तो ये एक बहतर decision होगा आज कल देखा गया है कि बहुत से लोग खुद का काम ही शुरू कर रहे हैं सपोज करिए कि यदि आपने महीने में 10 से 15 website पे काम किया या उतना order लिया आपने काम किया अगर थोड़ी थोड़ी की बात में करो एक website से अगर आप 6000 रुपए की इंकम करते हैं तो कम से कम महीने का 6000 रुपए तो आपके पास होई जाते हैं और प्लस वह customer हमेशा के लिए बढ़ जाते हैं next month में वह क्या होगा फिर उतने customer आपके बढ़ेंग तो अधरवाई बहुत से लोग बीच में उसे छोड़ भी देते हैं बाकी तो खाय उसे कोई लेना देना नहीं है आप एक आएंगे बिजनस तो आपके पास आएगा जाएगा अगर खुद का बेउसाय करते हैं यदि आप आप नौकरी करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नह करें वेबसाइट को आप विजिट करें वहां से आप जनकारी ले सकते हैं उमीद आपको सारी जनकारी अविलेबल हो गई होगी और मैं बता पाने में कुछ अच्छा महसूस कर रहा हूंगा तो आगे देखती हैं क्या होगा आप जैसा अगर डिसाइड करेंगे जिस तरीक के लिए विस यू आल दे बेस्ट थाइंक यू फर वाचिंग थाइंक यू फर लॉर्निग